आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे Bharti Infratel एंड Bharti Airtel के स्टॉक्स के बारे में। क्या इसमें और गिरावट जारी रहेगी, आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है, आपको कैसे काम करना है इस स्टॉक में, ये सब विश्लेषण करते हैं इस वीडियो में। This video is for education purpose only. आइए चलकर सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग चार्ट से। अगर देखें तो हम लोग सबसे पहले यहां पर Bharti Infratel का चार्ट देखेंगे, जिसमें आपको क्लियर पता लगेगा कि क्या हो रहा है। तो अगर इसका डेली चार्ट देखें तो सितंबर मंथ की सीरीज जो शुरू हुई थी वो एक नेगेटिव नोट से शुरू हुई थी। देखिए सितंबर मंथ की सीरीज में एक नेगेटिव व्यू बना था पहले दो दिनों में। जब भी ऐसा होता है जनरली उस मंथ का फ्यूचर एंड ऑप्शन प्रेशर में रहता है। तो ये यहीं पे हुआ, इसने एक बार बाउंस बैक दिखाया और अच्छा गया ऊपर तक के लिए, 229 तक गया, पर उसके बाद में उसने फिर से डाउनवर्ड जर्नी शुरू की और आज तो उसने अपना सीरीज का लो भी तोड़ दिया है। यहां पर देखेंगे तो आज ये 165 के आसपास गिर गया है। काफी बड़ी हैवी सेलिंग हुई है पिछले तीन दिनों से, आप देख सकते हैं खुद से। I hope you are very clear कि इतनी तीन बड़ी रेड कैंडल बन रही है, यहां पर बड़ी हैवी लेवल पर सेलिंग हो रही है। आखिर क्यों? तीन कारण बताएंगे, जरा चार्ट पर समझते हैं पहले। एक और चीज, अगर आप यहां पर इसका सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर देखें इंफ्राटेल का, Bharti Infratel का सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर कंफ्यूज था। जब इसने कोविड का लो तोड़ा तो मई में जाकर इसने एक बार हाई सिग्नल दिखाया और फिर यहां पर जुलाई में उसने फिर से सेल सिग्नल दिखा दिया। तो चढ़ा तो पर मजे वाला नहीं चढ़ा कि कंटिन्यूअसली बाय बाय चल रहा है। उसके बाद यहां पर इसने फिर से एक बार बाय सिग्नल दिखाया और अब पिछले तीन दिनों से ये फिर से सेल सिग्नल में आ गया यहां पर। तो अभी के लिए लग रहा है कि जैसे ऊपर के लेवल पर यहां पर सेलिंग आ रही है, I hope you can see this. अगर यहां पर देखेंगे यहां पर सेलिंग आ रही है और फिर यहां पर भी अच्छी सेलिंग आ रही है। तो ऊपर के लेवल पर सेलिंग आने का मतलब है कि अभी मार्केट ऊपर जाने के मूड में नहीं है, एटलीस्ट इस स्टॉक में आपको कमजोरी नजर आ रही है यहां पर। तो ये चीज आप समझ ली दोस्तों, भाव भगवान होता है, चार्ट पे सब कुछ दिखाई देता है, आप सही तरह से देखेंगे तो आपको सब कुछ नजर आएगा। अब आखिर क्यों, क्वेश्चन ये बनता है क्यों हो रहा है, आइए चल को शुरू करते हैं। Please consult your financial adviser. तो देखिए, आपको जैसे पता है लार्ज कैप में से म्यूचुअल फंड्स अपने मनी को विड्रॉ कर रहे हैं। सेबी का नया रूल आया है, अगर मल्टी कैप म्यूचुअल फंड है तो उसमें 25% आपको हर सेगमेंट में रखना है, स्मॉल कैप में भी, मिड कैप में भी और लार्ज कैप में भी मिनिमम। जनरली होता क्या था, ये लोग लार्ज कैप में ज्यादा रखते थे 80% और बाकी मिड कैप में, फिर सबसे कम स्मॉल कैप में। तो अब इस रूल से होगा क्या, स्मॉल कैप कंपनीज तो अच्छी चलेंगी कुछ टाइम के लिए, पर लार्ज कैप कंपनीज में म्यूचुअल फंड को पैसा निकालना पड़ेगा, इसकी वजह से मार्केट थोड़ा करेक्शन मोड में आएगा भी यहां पर। ये तो एक लोकल प्रॉब्लम हो गई जिसकी वजह से ये चल रहा है, एक ग्लोबल प्रॉब्लम भी है इसमें। तो एक रीजन तो आपको समझ में आया।
दोस्तों, हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक्टिव ट्रेड करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए न्यू इंट्राडे की तो आप ये मेल पे डाल सकते हैं। दूसरा ग्लोबल रीजन भी है दोस्तों, और ये दोनों पे एप्लीकेशन एप्लीकेबल है यहाँ पे Bharti Infratel as well as Bharti Airtel पे। अगर आप देखें तो इसमें क्या हो रहा है कि कोविड की वजह से इकोनॉमी पे बहुत बड़ा इंपैक्ट आ रहा है, India में ही नहीं बाहर की ग्लोबल इकोनॉमी में भी। पहले ये समझा जा रहा था कि इसकी वेव खत्म हो गई है। अगर हम यूके की बात करें, क्योंकि हमारी टीम वहां पर है तो हमसे रोज बात होती है तो बताते हैं कि गर्मियों में पहले कोविड के लेवल में मार्च और अप्रैल में उनका हाई जो था वो करीब करीब 4000-5000 के रेंज में था। उसके बाद से वो गर्मियों में कम हो गया था, 300-400 हो गया था वो। पर अभी पिछले दो हफ्तों से वो बढ़ने लगा है धीरे धीरे, और इस वीकेंड पर वो बढ़ के इनफैक्ट 4000 फिर से हो गया है। एक तो स्कूल खुल गए वहां पर, इसकी वजह से कुछ ज्यादा फैल रहा है। दूसरा, वहां पे शॉपिंग मॉल, फूड, रेस्टोरेंट सब खुले हुए हैं और लोग बाग जा रहे हैं, तो उसकी वजह से ये थोड़ा सा बढ़ रहा है, जिसमें ये प्रॉब्लम अभी यहाँ पर चलती रहेगी आगे आने वाले टाइम के लिए, जब तक दवाई नहीं आ जाती है। तो उसकी वजह से इकोनॉमी पूरी तरह से खुल नहीं पा रही है। और अभी सुना जा रहा है कि यूके में उन्होंने कल रात को फिर से लॉकडाउन इंपोज कर दिया है। जो लोग घर से काम कर सकते हैं उनको फोर्स किया जा रहा है वो घर से ही काम करेंगे। जो भी कंप्यूटर पे काम करते हैं सबको अब घर से काम करना है। हमारी टीम को पूरा बोला गया है कि आप घर से ही काम करेंगे। तो ये ऐसी सिचुएशन है कि आपको डेफिनेटली आपको समझना है, जब तक दवाई नहीं आती है इकोनॉमी पे इंपैक्ट रहेगा। लोकल इकोनॉमी हमारी तो अभी तक कोविड का हाई नहीं आया है, तो वेव टू तो छोड़ ही दीजिए, पर ग्लोबल इकोनॉमी में भी पैसा निकल रहा है यहाँ से। तो ये चीज थोड़ा सा नेगेटिव व्यू बना रही है यहाँ पर। तो टेक्निकली भी नेगेटिव है और साथ में ये न्यूज आके मिलके खराब कर दे रही है। अगर आज निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ने आज बहुत झटके दिखाए हैं। पहले ऊपर खुला, फिर नीचे गया, फिर बाद में रिकवर करने की कोशिश की और ऑलमोस्ट फ्लैट सा क्लोज हुआ है। निफ्टी, बैंक निफ्टी वहां पर अच्छा क्लोज हुआ था आज। तो अगर एक और पैरामीटर देखें हम इंफ्राटेल के इस पर्टिकुलर स्टॉक में, तो आपको क्लियर कट नजर आएगा कि यहां पर स्टॉक में वीकनेस है। हम कौन सा पैरामीटर यूज करेंगे, हम जरा इसको पहले हटा देते हैं। अनफॉर्चुनेटली जीरोधा में अगर रिफ्रेश करते हैं तो वो पुराने वाले को लेके आ जाता है। तो हमने स्टडीज में लगा के रखी थी पहले, पर अभी वो हट गई है। हम आपको बताते हैं हाई लो बैंड एक हमारा फेवरेट बैंड है जिससे आप बता सकते हैं कि आगे आने वाला रुख कैसा रहेगा। तो देखिए, जब ये नीचे गिर रहा था तो इतना ज्यादा बैंड से बाहर नहीं गया था, पर अभी ये बैंड से बाहर बहुत ज्यादा गिर गया है, तो आगे यहाँ पे वेलोसिटी से गिरेगा नीचे। हो सकता है थोड़ा रिट्रेस करे मीन की तरफ आने के लिए, पर ये क्लियर कट डाउनवर्ड साइन है। देखिए यहाँ पर जैसे क्लियर कट इसने अपवर्ड साइन दिया था, तो ऐसे ही यहाँ पर अब ये डाउनवर्ड साइन दे रहा है। तो अभी लग रहा है कि मार्केट नीचे आएगा। आपको क्या क्रिटिकल लेवल देखना है वो भी बताएंगे आपको। तो ये तो हुआ इंफ्राटेल का टेक्निकल चार्ट पर कैसे लग रहा है। अब यही चीज अगर आप Bharti Airtel को देखें तो वो तो और भी वीक है। देखिए Bharti Airtel ने तो कंसिस्टेंटली यहां से 500 के लेवल से 540 के लेवल से सेल सिग्नल बताया है और अभी ये 430 तक आ गया। और आज की बार देखेंगे तो बहुत बड़ी बार बनी है आज की। ये एक, एक अलार्मिंग साइन है। यहाँ पर आप देखिए ये जो बड़े वॉल्यूम के साथ गिरा है और उसके बाद में आज का जो वॉल्यूम के साथ गिरा है पिछले एवरेज से सबसे ज्यादा, तो ये एक खतरे की घंटी है कि Bharti Airtel में भी पैसे निकाले जा रहे हैं, म्यूचुअल फंड डेफिनेटली निकाल रहे हैं। और जब भी देखिए बाहर वाले लोग भी जब पैसे निकालेंगे तो ये बड़े स्टॉक जो होते हैं उनमें सबसे पहले हैमर करते हैं वो लोग।
तो इस पैसे विड्रॉल की वजह से एक टेक्निकल सेल ऑफ बन गया है दोनों में। Technical sell off in the sense कि देख, जब अगर कोई भी इस चार्ट को देखेगा सुपर ट्रेंड के बेसिस पर जितने स्लोप से गिर रहा है वो आके और उसको हैमर करेगा और शॉर्ट करेगा उसको मॉर्निंग में। जब और लोग शॉर्ट करेंगे तो और नीचे जाएगा। तो ये थोड़ा सा एक खतरे की बात है। हम ये नहीं कह रहे कि कंटिन्यूअसली अगले दस दिन तक गिरता ही रहेगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता है स्टॉक में, थोड़ा बाउंस बैक भी करेगा, पर अभी ये थोड़ा सा एक खतरे की घंटी बन रही है यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पर अगर देखा जाए। एक और टेक्निकल पैरामीटर दिखाते हैं इसमें, जिसमें आपको पता लगेगा कि क्या हो सकता है। दोस्तों उससे पहले बता दें, हमने एजुके हमारे चैनल का प्राइमरी पर्पज एजुकेशन है और आपके एजुकेशन के लिए हमने वीडियो बनाए हुए हैं जिसमें आपको 45 वीडियो ऑलरेडी लोडेड है, आप अपनी मर्जी से देख सकते हैं इसको जब आपको देखना है। तो अगर देखें यहाँ पर इसमें जो चल रहा है यहाँ पर Bharti Airtel का स्पेसिफिकली, तो देखेंगे कि ये पैटर्न जो नीचे की तरफ को डाउनफॉल हो गया है। यहां से देखें इसका बैंड बढ़ता जा रहा है और वेटेज नीचे की तरफ बढ़ता है। यहां से देखेंगे कंटिन्यूअसली ज्यादा टाइम जो है नीचे के हिस्से में स्पेंड कर रहा है। ये देखिए नीचे के कुछ देर ऊपर आने की कोशिश की पर वो सेल ऑफ हो गया, फिर से नीचे में आया और फिर से कंटिन्यूअसली ये सेल ऑफ चल रहा है। तो ये टेक्निकल सेल ऑफ इस पैरामीटर पर भी आपको दिखाई दे रहा है। बुलिंजर बैंड आपको क्लियर बोल रहा है कि यहाँ पे अभी डाउनफॉल कंटिन्यू रहेगा। एक और पैरामीटर जो देख सकते हैं आप वो है मैकडी। मैकडी ने Bharti Airtel को 500 के लेवल से 520 के लेवल से सेल ऑफ बताया है और यहां से मैकडी अब कंटिन्यूअसली इसको सेल कर रहा है। तो ये एक थोड़ा सा खतरे वाली बात है कि सारे टेक्निकल पैरामीटर मिलकर यहाँ पर टेक्निकल सेल ऑफ बता रहे हैं, जिसकी वजह से दोनों Bharti Infratel as well as Bharti Airtel पर बहुत तेज प्रेशर आ रहा है। क्योंकि आपको पता ही है अब टेलीकॉम सेक्टर है, टेलीकॉम सेक्टर में रिवेन्यू का थोड़ा प्रेशर आ रहा है जब से रिलायंस जियो आया है, तो उसकी वजह से भी टेलीकॉम सेक्टर थोड़ा सा वीक है और ऊपर से जब ये टेक्निकल सेल ऑफ आता है तो वो वीक स्टॉक को और प्रेशर करते हैं। अब इसमें दोनों के लिए आपको एक की लेवल आपको देखना है। पहले Bharti Airtel के चार्ट से शुरू करते हैं। Bharti Airtel ने अगर 400 का लेवल तोड़ा तो आगे का लेवल बहुत नीचे जाएगा। दोस्तों हम बताएंगे कहां तक जाएगा, पर आप समझिए 400 का लेवल क्यों कह रहे हैं, ये बात आप ध्यान से दीजिएगा। देखिए आपको समझाने की कोशिश करते हैं ताकि आप आगे ये खुद स्पीच कर सके। तो अगर इसका चार्ट पहले से देखें तो यहां पर इसने एक बाउंस बैक दिखाया था, पहले जब नीचे आया था यहां से फिर एक बाउंस लिया था, तो ये लेवल एक सपोर्ट लेवल माना जा सकता है इसका। यहाँ पर अगर इसने 400 का लेवल ऊपर गया यहां से तो अच्छा है, यहां से ऊपर जा सकता है, पर अगर इसने एक बार 400 का लेवल तोड़ा तो हो सकता है ये अपना प्रीवियस लो को भी तोड़ के नीचे चला जाए। तो 400 का लेवल जो है Bharti Airtel के लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल लेवल है। अब वहीं इंफ्राटेल की बात करें तो 150 का लेवल बताते हैं कैसे। अगर इसको जूम आउट करें तो देखिए 150 के लेवल पर इसकी काफी सेल ऑफ हो जाएगी अगर यहां पर हुआ तो। पहले 150 का लेवल क्यों बता रहे हैं, ये देखिए यहां पर इसने जब ये बाउंस बैक किया था इस लेवल पर, तो यहां से अच्छी कैंडल बनी थी, यहां से इसने बाउंस बैक करने की कोशिश की और उसके बाद ये इस लेवल को नहीं देखा है। तो यहां से अब गिरने के बाद में अगर ये नीचे गिरेगा तो ये 150 का लेवल एक क्रिटिकल सपोर्ट की तरह से काम करेगा आगे आने वाले टाइम के लिए। तो आपको ये चीज देखनी है कि Bharti Airtel 400 का लेवल नहीं ब्रेक करना चाहिए, इंफ्राटेल Bharti Infratel 150 का लेवल नहीं ब्रेक करना चाहिए। अगर ये ब्रेक करेगा तो इसके लेवल्स जो है हो सकता है मार्च के जो लो लेवल बने हैं उससे भी नीचे चले जाएं।
I do not want to scare people, but जैसा लग रहा है उसके हिसाब से ये क्रूशियल सपोर्ट है, जिसके चलते हुए आपको ध्यान रखना है कि अगर ये लेवल यहां से नीचे गिरते हैं तो आगे का आने वाले टाइम में थोड़ी मंदी रहेगी दोनों में, Bharti Infratel में भी, Bharti Airtel में भी, और हो सकता है आने वाले छह महीने में ये अपने फिर से नए लो बनाने शुरू कर दें। तो प्लीज अगर आपके पास इसमें प्रॉफिट है अभी तो थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लीजिए, ताकि आप नीचे के लेवल पर आपके पास कैश रहे थोड़ा और आप नीचे के लेवल पर इसको फिर से बाय कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज एक बार लाइक बटन दबाना। टीम को एफर्ट लगता है सारी इंफॉर्मेशन लेके आना, कोऑर्डिनेट करना, यूके की टीम के साथ सारी इंफॉर्मेशन आपको यूके की बताना और बाहर की कंट्रीज की बताना, तो इसलिए थोड़ा सा आप अपना अप्रिशिएशन दीजिए, कमेंट बॉक्स में डालिए और लाइक कीजिए वीडियो को, तो हम आपके बहुत आभारी रहेंगे। और आपको कोई भी क्वेश्चन है दोस्तों या कोई आप पर्टिकुलर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में डालिए, हम उसके लिए वीडियो बनाने के लिए तैयार हैं। हमने अपनी सीरीज शुरू की है आस्क योर क्वेश्चन, उसमें आप जो भी क्वेश्चन पूछेंगे हमने ऑलरेडी छह या सात वीडियो बना दी हैं और बनाते रहेंगे कंटिन्यूअसली, ऑलमोस्ट डेली एक वीडियो बनाने का हमारा प्रयास रहेगा, अनलेस अनटिल किसी दिन हमारे को ज्यादा प्रेशर है वर्क के रेफरेंस में। तो ये अभी के हिसाब से हम इतना ही कहना चाहेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना समय देने के लिए। मैं आशा करता हूं आप यहाँ पर सीख रहे हैं, क्योंकि हमारे चैनल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव सीखना है। जय हिंद, जय भारत।